Hello everyone, इस लेक्चर से हम स्टार्ट कर रहे हैं IPC यानी कि इंडियन पीनल कोड, या जिसको आप लॉ ऑफ क्राइम भी बोल सकते हैं DU LLB के लिए। अब ये हमारा IPC का इंट्रोडक्शन लेक्चर है और इसके अंदर हम कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं उसको कवर करेंगे, जैसे कि मेंस रिया हो गया या फिर एक्टस रियस हो गया। अब देखो कुछ बेसिक टर्म्स जो हैं या फिर बेसिक इंट्रोडक्शन आप समझ लो। IPC जो है हमारा Indian Penal Code 1860 is the official criminal code of India, यानी कि इंडिया का जो ऑफिशियल क्रिमिनल कोड है वो हमारा IPC है। It is a comprehensive code intended to cover all substantive aspects of a criminal law. अब देखो किसी भी लॉ के दो एस्पेक्ट्स होते हैं, एक आपका सब्सटैंटिव एस्पेक्ट होता है और एक आपका प्रोसीजरल एस्पेक्ट होता है। इसी तरह से जो क्रिमिनल लॉ है उसके भी दो एस्पेक्ट्स हैं, एक सब्सटैंटिव एस्पेक्ट और एक आपका प्रोसीजरल एस्पेक्ट। जो सब्सटैंटिव एस्पेक्ट है वो दिया हुआ है IPC, यानी कि इसके अंदर जितने भी क्राइम्स हैं उसकी सज़ा क्या होगी, कब क्राइम माना जाएगा, कब क्राइम नहीं माना जाएगा, उसके डिफेंस क्या होंगे, ये सारे जो आपके राइट्स दिए हुए हैं, जो आपकी लाइबिलिटीज़ दी हुई हैं, वो सारे IPC के अंदर दिए हुए हैं। तो जिस भी लॉ के अंदर राइट्स दिए हुए हैं, लाइबिलिटीज़ दी हुई हैं, लॉ को एक्सप्लेन किया गया है, वो आपका सब्सटैंटिव लॉ होता है। जो प्रोसीजरल लॉ होता है उसमें दिया होता है कि कोई भी राइट आपको दिया गया है, कोई भी क्राइम बताया गया है, तो उस क्राइम की पनिशमेंट जो पनिशमेंट किस तरह से दी जाएगी, क्राइम को प्रूव किस तरह से किया जाएगा, एविडेंस किस तरह से लिए जाएंगे, बेसिकली जो भी आपके राइट्स और लाइबिलिटीज़ हैं उसका एक्चुअल एप्लीकेशन किस तरह से होगा, जो एप्लीकेशन पार्ट होता है वो आपका प्रोसीजरल लॉ में दिया होता है। तो क्रिमिनल लॉ के अंदर जो हमारा प्रोसीजरल लॉ है वो है CRPC यानी कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर। तो आपको ध्यान रखना है किसी भी लॉ के अंदर और खासकर क्रिमिनल लॉ के अंदर आपके दो तरह के लॉज हैं, एक आपका सब्सटैंटिव लॉ है जो कि हमारा IPC है और दूसरा हमारा प्रोसीजरल लॉ है जो कि हमारा CRPC है। तो ये आपको ध्यान रखना है। Indian Penal Code of 1860 sub divided into 23 chapters comprises of 511 sections, यानी कि CPC के IPC के अंदर आपके 23 चैप्टर्स हैं और 511 सेक्शंस हैं। The code was drafted on the recommendation of First Law Commission of India established in 1834, यानी कि 1834 में इंडिया के अंदर फर्स्ट लॉ कमीशन बनाया गया था और उस फर्स्ट लॉ कमीशन ने इस कोड को ड्राफ्ट किया है under the Charter Act of 1833 and the chairmanship of Thomas Babington Macaulay, यानी कि मैकॉले के द्वारा ये जो एक्ट है इसका जो कोड है उसको ड्राफ्ट किया गया। तो इसके लिए अगर आपसे कोई क्वेश्चन आता है कि IPC का ड्राफ्टमैन कौन है तो आपको मैकॉले का नाम याद रखना है, या IPC का किसने बनाया किसने ड्राफ्ट किया, तो हर जगह आपको मैकॉले के नाम का जो ऑप्शन होगा उसको आपको टिक करना है। अब सबसे पहले आपको समझना है कि क्राइम क्या होता है। तो देखो क्राइम की कोई भी डेफिनेशन जो है वो IPC के अंदर नहीं दी गई है, लेकिन ये एक डेफिनेशन है जिससे आप समझ सकते हैं कि क्राइम क्या है। An act of commission or omission contrary to law for which punishment can be inflicted through judicial proceedings conducted in the name of state. यानी कि कोई भी एक्ट, अब एक्ट के अंदर दोनों चीज़ हो सकती हैं, कुछ चीज़ करना या कोई चीज़ ना करना, यानी कि कमीशन भी हो सकता है और किसी का ओमिशन भी हो सकता है। Contrary to law for which punishment can be inflicted. और ये एक्ट ऑफ कमीशन या ओमिशन ऐसा होना चाहिए जो कि कॉन्ट्ररी टू लॉ हो, यानी कि कानून में जो लिखा है उसके अगेंस्ट हो, और अगर आपने इसके अगेंस्ट कुछ किया उसके अगेंस्ट करने के लिए जो जुडिशियल प्रोसीडिंग्स है उसके थ्रू आपको पनिशमेंट दी जा सकती है in the name of state, तो वो जो आपका एक्ट होगा वो आपका क्राइम कहलाएगा। अब इतना कुछ समझ नहीं आया तो आप सीधा समझ लो, whatever is declared by the legislature as a crime, यानी कि कानून के द्वारा जिस किसी चीज़ को क्राइम डिक्लेयर किया जाता है उसको हम क्राइम बोलते हैं। अब क्रिमिनल लाइबिलिटी क्या है? देखो कोई भी क्रिमिनल एक्ट हुआ, जैसे किसी का मर्डर हुआ, तो उस मर्डर का रिस्पॉन्सिबिलिटी तो किसी को लेनी पड़ेगी, तो जो उस मर्डर के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा उसी को बोलेंगे हम क्रिमिनल लाइबिलिटी, यानी कि रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ क्रिमिनल बिहेवियर। अब देखो किसी भी क्राइम के लिए, जैसे रेप हो गया, मर्डर हो गया, डकैती हो गया, थेफ्ट हो गया, उन सब के अलग अलग इसेंशियल्स होते हैं। इसेंशियल का मतलब क्या है कि उस क्राइम को मानने के लिए क्या क्या चीज़ें ज़रूरी है। तो हर क्राइम के लिए अलग अलग इसेंशियल्स है, लेकिन ये दो मेन इसेंशियल्स है जो आपको मैक्सिमम क्राइम्स में देखने को मिलेंगे। और ये क्या आपका मेंस रिया और एक्टस रियस। मेंस रिया का मतलब जो मेंटल एस्पेक्ट है और एक्टस रियस का मतलब जो फिजिकल एस्पेक्ट है। यानी कि किसी भी व्यक्ति को गिल्टी प्रूव करने के लिए जो प्रोसिक्यूशन होगा, प्रोसिक्यूशन का मतलब क्या है कि जो क्राइम को सिद्ध करना चाह रहा है, जो सामने वाली पार्टी को गिल्टी प्रूव करना चाह रहा है, उसको दो चीज़ें प्रूव करनी होगी। एक तो फिजिकल एक्शन की वो क्राइम उसी ने किया है, और दूसरा state of mind to commit the crime, यानी कि वो क्राइम को कमिट करने की उसकी इंटेंशन भी थी, उसका जो मेंटल एस्पेक्ट था वो भी उसमें इन्वॉल्व था। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं वो प्रोसिक्यूशन को प्रूव करनी पड़ेगी अगर किसी को गिल्टी प्रूव करना है तो। और बाकी ये मैंने आपको बता दिया, डिफरेंट क्राइम है डिफरेंट मेंस रिया रिक्वायरमेंट्स, यानी कि अलग अलग जो मेंस रिया रिक्वायरमेंट्स है वो अलग अलग क्राइम्स में क्राइम के अकॉर्डिंग हम देखेंगे जब वो स्पेसिफिक क्राइम सब कवर करेंगे। अब सबसे पहले देख लेते हैं actus reus. देखो guilty act also referred as a voluntary act. Guilty act का मतलब एक्टस रियस है यहाँ पे, तो जो गिल्टी एक्ट है उसको कई कई जगह पे आपको वॉलेंट्री एक्ट भी लिखा हुआ मिल सकता है, इसको वॉलेंट्री एक्ट भी रेफर किया जाता है। अब देखो ये एक्टस रियस से रिलेटेड एक लैटिन मैक्सिम है। अब एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि मैक्सिम्स के रिगार्डिंग एक अलग से वीडियो आएगा, चाहे एक पार्ट में, दो पार्ट में, तीन पार्ट में, जिस हिसाब से भी बनेगा वो अलग से लेक्चर आपका बनाया जाएगा, जिसके अंदर आपको सारे जो लीगल मैक्सिम्स है वो कवर करवाए जाएंगे। लेकिन जो टॉपिक चल रहा है उस टॉपिक से रिलेटेड अगर कोई लीगल मैक्सिम आता है तो उसको हम उस टॉपिक में कवर करेंगे ताकि उस लीगल मैक्सिम को आप अच्छे से समझ सकें। लेकिन एक लिस्ट मिल जाए आपको या फिर एक ही जगह पे सारे लीगल मैक्सिम्स मिल जाए तो उसके लिए एक अलग से वीडियो भी बनाया जाएगा, अलग से लेक्चर भी प्रिपेयर किया जाएगा। तो यहाँ पे जो आपकी लीगल मैक्सिम है वो है actus me invito factus non est mens actus. अब देखो ये जो इसकी प्रोनाउंसिएशन है वो लैटिन में, तो इसकी एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन तो मुझे नहीं आती, इंग्लिश के अकॉर्डिंग मैंने आपको बता दिया। Actus me invito factus non est mens actus, यानी कि act done by me against my will is not my act at all.
यानी कि किसी व्यक्ति से अगर उसकी विल के अगेंस्ट कोई एक्ट करवाया जाता है तो वो उसका एक्ट नहीं माना जाएगा। इसको एग्जांपल समझो, अगर कोई व्यक्ति है उसको अल्कोहल पिला दी जाए और अल्कोहल पिला के उससे, और जो अल्कोहल उसने पिलाई गई है वो उसके विल के अगेंस्ट पिलाई गई है, उसको ज़बरदस्ती पिलाई गई है, तो उस अल्कोहल की हालत में, नशे की हालत में अगर वो कोई काम करता है तो वो उस काम के लिए जिम्मेदार नहीं होगा, क्योंकि an act done by me against my will is not my act at all. Actus reus is the physical component of crime. It includes act contrary to the law. ये मैंने आपको बता दिया, जो एक्टस रियस है वो फिजिकल कंपोनेंट है किसी भी क्राइम का, और इसमें वो एक्ट इंक्लूड किए जाएंगे जो कॉन्ट्रेरी टू the law हो। The human conduct may consist of commission और omission of the certain act, यानी कि जो एक्ट्स है उसको कमीशन भी हो सकता है और ओमिशन भी हो सकता है। अभी एक कमीशन और ओमिशन को एक यहाँ पे एग्जांपल समझो। ये मान लो यहाँ पे एक बहुत बड़ा स्विमिंग पूल है, बहुत बड़ा और बहुत गहरा। अब यहाँ पे जो है स्विमिंग सीखने के लिए लोग आते हैं और यहाँ पे एक लाइफ गार्ड को यहाँ पे रखा गया और इस लाइफ गार्ड का काम है कि कोई अगर डूब रहा होगा तो उसको बचाना है। अब मान लो यहाँ पे एक व्यक्ति जो है वो डूब रहा है और इसने आवाज़ लगाई, लेकिन इस जो ये लाइफ गार्ड है इसने बचाया नहीं, तो इसने यहाँ पे कोई कमीशन नहीं किया है, कोई एक्ट इसने किया नहीं है। इसने क्या किया यहाँ पे ओमिशन, इसकी ड्यूटी थी इस व्यक्ति को यहाँ पे बचाना, लेकिन इसने इसको नहीं बचाया, तो यहाँ पे कोई ओमिशन जो होता है उसको भी हम क्राइम कंसिडर कर सकते हैं। अब इसको एक और एग्जांपल समझो, मान लो यहाँ पे कोई एक नॉर्मल व्यक्ति खड़ा होता है जो कि लाइफ गार्ड नहीं है। अब इसकी यहाँ पे ड्यूटी नहीं है कि कोई अगर डूब रहा है तो उसको बचाए, तो अगर ये यहाँ पे डूब रहा है तो इस व्यक्ति को इसको बचा लेना चाहिए, लेकिन इसकी ड्यूटी नहीं है। इस केस में ये अगर यहाँ पे नहीं बचाता तो इसने कोई क्राइम नहीं किया क्योंकि इसकी यहाँ पे ड्यूटी नहीं है। लेकिन अगर लाइफ गार्ड यहाँ पे खड़ा है, उसने नहीं बचाया तो उसने वहाँ पे क्राइम किया है। तो जो ओमिशन है या कमीशन है उसमें भी वहाँ पे कंडीशंस हो सकती हैं कि उसको किसने किया है, किसकी वहाँ पे ड्यूटी थी, वो सारी चीज़ें वहाँ पे केस टू केस बेसिस पे डिपेंड करेंगी। The term act includes single act as well as a series of acts and the term omission include single omission as well as series of omission. यानी कि एक्ट के अंदर सिंगल एक्ट भी इंक्लूड होता है और बहुत सारे एक्ट हैं तो वो भी इंक्लूड होता है। इस तरह से ओमिशन के अंदर सिंगल ओमिशन भी इंक्लूड होता है और बहुत सारे ओमिशन हैं तो उसको भी इंक्लूड किया जाएगा। नेक्स्ट है आपका mens rea. Mens rea is the mental element that usually must exist for someone to be guilty for a criminal offence. यानी कि कोई भी क्रिमिनल ऑफेंस के लिए किसी को गिल्टी करना है तो उसका जो मेंटल एस्पेक्ट है यानी कि मेंस रिया जो है उसको प्रूव करना जरूरी है, except in the case of strict liability offences. अब ये स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी ऑफेंस क्या होते हैं? ये ऐसे ऑफेंस होते हैं जिसमें प्रूव करने के लिए, जिसमें गिल्टी करने के लिए अगर मेंटल एस्पेक्ट नहीं भी है तो भी उसको गिल्टी किया जा सकता है। तो ये जो स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी है इसके ऊपर अलग से एक वीडियो आएगा, अलग से लेक्चर आएगा, उसमें हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे।
अब मेंटल एलिमेंट या मेंस रिया से रिलेटेड जो हमारी मैक्सिमम वो है एक्टस नॉन फैसिट रियम निसी मेंसिट रिया, यानी कि the act itself is not criminal unless accompanied by a guilty mind. यानी कि कोई भी एक्ट जब तक क्रिमिनल नहीं माना जाएगा, उसको क्रिमिनल ऑफेंस नहीं माना जाएगा जब तक उसके पीछे गिल्टी माइंड ना हो, unless accompanied by a guilty mind. Loose term, अब जो ये जो मेंस रिया है ये क्या है, लूज टर्म है which includes wide variety of mental states and condition. इसमें अलग अलग wide variety of mental states and condition आ सकती है। There are different level of mens rea and the accused must have at least the minimum level of mens rea required by an offence for them to be found guilty. यानी कि अलग अलग ऑफेंस के अंदर उसकी जो मेंस रिया की इंटेंशंस हैं उसकी अलग अलग हो सकती है। कहीं पर नेग्लिजेंस को भी पनिशमेंट दी जा सकती है, कहीं पर रेकलेसनेस को पनिशमेंट दी जा सकती है, और हो सकता है किसी क्राइम के अंदर अगर नेग्लिजेंस है, वहाँ पे गलती से हुआ है तो उसको पनिश ना भी किया जाए, तो क्राइम पे डिपेंड करता है, लेकिन मिनिमम लेवल ऑफ मेंस रिया जो होना वो ज़रूरी है। अब देखो यहाँ पे ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में दिया हुआ है, जो इंटेंशन है वो हाईएस्ट लेवल ऑफ मेंस रिया होता है, नॉलेज उससे थोड़ा कम, रेकलेसनेस यानी कि आपको इच्छा नहीं है वो करने की लेकिन वो हो जाता है, लेकिन जो नेग्लिजेंस है उसमें क्या एक तरह से गलती मान लो। तो ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में है, ये आपको समझना है। इसको आप अब एग्जाम्पल्स समझो। सबसे पहले आप इंटेंशन का एग्जाम्पल समझो। जैसे मान लो एक ये टीचर है, वो पढ़ा रहा है। अब इसने एक बच्चे से यहाँ पे कोई क्वेश्चन पूछा। अब इस बच्चे को लगा कि पूरी भरी क्लास में मेरे से क्वेश्चन पूछा, पता था इनको कि मुझे नहीं आता है, फिर भी मेरी बेइज्जती करने के लिए क्वेश्चन पूछा, सारी लड़कियाँ बैठी हुई है, टारगेट किया जा रहा है मुझे। अब इसको लगा कि अब तो ये इस गुरुजी को जीने का अधिकार है नहीं, तो ये बाहर गया, गन लेके आया और गन लेके यहाँ पे शूट कर दिया। अब यहाँ पे इसकी इंटेंशन भी थी कि इसको मारना है और उसको पता था कि अगर गोली मैं चलाऊंगा तो ये मर जाएगा। तो यहाँ पे ये जो मेंस रिया है इसको बोलेंगे हम इंटेंशन, यानी कि यहाँ पे इच्छा भी है मारने की और उसको पता भी है कि मैंने अगर गोली चलाई तो जो सामने वाला व्यक्ति है वो मर जाएगा। नेक्स्ट आता है आपका नॉलेज। नॉलेज को इस तरह से समझो, मान लो यूपी है और यूपी की एक बारात जा रही है, ये जैसे ही बारात है बारात जा रही है, आगे एक घोड़ा चल रहा है, ये कैसा घोड़ा बन गया, ये मान लो घोड़ा चल रहा है, घोड़े के ऊपर जो है ये दूल्हा बैठा हुआ है। अब कोई मुन्ना भैया टाइप का व्यक्ति यहाँ पे आता है और ये यहाँ पे हवा में फायर करता है। अब इसकी इच्छा ये नहीं है, इसका इंटेंशन ये नहीं है कि किसी को मार दूं, लेकिन हो सकता है इसको पता है कि अगर मैंने गोली चलाई तो ये किसी को लग सकती है और ये गोली चलती है और यहाँ पे जो दूल्हा है उसका काम तमाम हो जाता है। अब यहाँ पे देखो इसको नॉलेज तो है कि मैंने गोली चलाई तो किसी की मृत्यु यहाँ पे हो सकती है, किसी की डेथ यहाँ पे हो सकती है, लेकिन इसकी इंटेंशन नहीं है। तो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे जो इंटेंसिटी है मेंस रिया की वो लोअर है, तो इसको ये आप समझ सकते हो इंटेंशन और नॉलेज के बीच में डिफरेंस। यहाँ पे इसकी इंटेंशन थी, इसको पता था कि मारना है और इसने जानबूझ के मारा। यहाँ पे इसकी इंटेंशन मारना नहीं है, लेकिन इसको पता है कि अगर गोली चली तो किसी की डेथ यहाँ पे हो सकती है।
फिर रेकलेसनेस का एग्जांपल देखो, इसमें आप देख सकते हो जो रैश ड्राइविंग होती है, जो हाई स्पीड ड्राइविंग होती है। अब जो रैश ड्राइविंग करता है उसको पता है कि अगर मैं तेज़ गाड़ी चलाऊंगा, ज़्यादा स्पीड में गाड़ी चलाऊंगा तो एक्सीडेंट हो सकता है, लेकिन यहाँ पे ये इनडिफरेंट होता है, इसको कोई मतलब नहीं होता, एक्सीडेंट हो जाए तो हो जाए, हम तो रैश ड्राइविंग करेंगे, तो इसको हम यहाँ पे बोल सकते हैं रेकलेसनेस। फिर नेग्लिजेंस होता है, इसका एग्जाम्पल आप समझ सकते हो, जैसे मेडिकल नेग्लिजेंस, मान लो ऑपरेशन किया, कैंची पेट के अंदर ही छोड़ दी, तो ये क्या है, नेग्लिजेंस है। तो ये सारे जो चीज़ें होती हैं, ये डिफरेंस है आपका या लेवल ऑफ मेंसरिया में। इंटेंशन सबसे ऊपर, उसके बाद फिर नॉलेज, फिर रेकलेसनेस और फिर नेग्लिजेंस। इसके बारे में यहाँ पे देख सकते हो आप, मेंशन किया हुआ है। इंटेंशन जो आपका हाईएस्ट डिग्री ऑफ मेंसरिया है और इसके अंदर आपकी नॉलेज प्रेजेंस होती है, यानी कि इंटेंशन है तो नॉलेज होगा ही होगा। There is always the presence of knowledge with the presence of intention. Intention है तो नॉलेज होगा। नॉलेज आपका second highest degree of mens rea. Knowledge attracts lesser culpability if there is a absence of intention, यानी कि इंटेंशन नहीं है तो नॉलेज के लिए जो कल्पेबिलिटी होगी, जो सजा होगी वो कम होगी, और इंटेंशन के लिए जो सजा होगी, कल्पेबिलिटी होगी वो ज़्यादा होगी। Recklessness signifies a state of being mentally indifferent to obvious risk, यानी कि जो ऑब्वियस रिस्क है उससे इंडिफरेंट हो जाना, जैसे कि मैंने रैश ड्राइविंग का एग्जांपल आपको दिया। Higher degree than negligence because there is a certain risk of for which the individual decide to remain indifferent, यानी कि जो रिस्क है उससे जो इंडिविजुअल है उसने खुद ने डिसाइड किया है कि मुझे इंडिफरेंट रहना, उसे कोई मतलब ही नहीं है। फिर आपका लास्ट में negligence, when there is a required a certain degree of due care or caution and the individual lacks in the aspect of care and precaution is term as to be behaving negligently, यानी कि कोई ड्यू केयर लेना था, अब ऑपरेशन करते टाइम ध्यान रखना था कि कैंची बाहर निकालनी है या कॉशन कुछ रखना था, वो कॉशन या ड्यू केयर आपने नहीं रखा तो उस वहाँ पे आपको बोलेंगे कि आपने जो एक्ट किया है वो नेग्लिजेंट है। तो ये आपको ध्यान रखना है। ये चार आपके अलग अलग टाइप के जो मेंस रिया है वो आपके होते हैं और इसके बीच में डिफरेंस आपको क्लियर होना चाहिए। अब फिर एक कन्फ्यूजन स्टूडेंट्स के बीच में आता है मोटिव का और इंटेंशन का, कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है। तो intention is the thing that you plan to do or achieve, यानी कि जो आप प्लान करते हो या अचीव करना चाहते हो उसके लिए जो काम करते हो वो आपका इंटेंशन है। और motive is the reason for doing something, यानी कि जो प्लान आपने किया, जो काम आपने किया, उसके पीछे जो आपका रीज़न है, जो मोटिव है, वो आपका मोटिव कहलाता है। Motive prompts a man to form an intention. अब देखो ये समझ नहीं आया तो इसके एग्जाम्पल समझो। A thief has a motive to get money so he forms an intention to steal, यानी कि एक थीफ की इच्छा है, मोटिव है उसका कि पैसा आ जाए, और उस पैसे को लेने के लिए उसने चोरी की, तो चोरी करने का उसका इंटेंशन है और उसका मोटिव क्या है, टू गेट मनी, यानी motive relates to end. Motive जो है वो एंड से रिलेट करता है and intention relates to mean, ये आपको ध्यान रखना है।
अब ये मोटिव इंपॉर्टेंट क्या है, तो देखो ऐसे तो मोटिव इंपॉर्टेंट नहीं होता, जो किसी भी क्राइम को प्रूव करने के लिए वहाँ पे इंटेंशन प्रूव करना ज़रूरी होता है। अब मान लो डायरेक्ट एविडेंस नहीं है, इंटेंशन प्रूव नहीं हो रहा, तो मोटिव को यूज़ किया जा सकता है इंटेंशन को प्रूव करने के लिए। If direct evidence is there then it is not important. अगर डायरेक्ट एविडेंस है तो मोटिव की इंपॉर्टेंस नहीं है, but when only circumstantial evidence is there then motives play important role to establish intention. यानी कि सिर्फ सर्कमस्टेंशियल एविडेंस है, कोई डायरेक्ट एविडेंस नहीं है, तो मोटिव को यूज़ किया जा सकता है एस्टेब्लिश करने के लिए intention. Presence of motive support the prosecution case but the absence of motive doesn't weaken it. Prosecution का मतलब क्या है, जो क्राइम को या कि सामने वाले व्यक्ति को गिल्टी प्रूव करना चाह रहा है, तो अगर प्रेजेंस ऑफ मोटिव है तो प्रोसिक्यूशन का केस जो स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। लेकिन अगर एब्सेंस ऑफ मोटिव है, यानी कि कोई मान लो सीरियल किलर है, अब उसका मोटिव ये थोड़ी कि उसको उसकी कोई उससे दुश्मनी है, उसका तो सीधा काम है कि वो पैसे लेगा और मारेगा। तो अगर मोटिव नहीं भी है, इंटेंशन है, तो वहाँ पे उस केस को वीकन नहीं माना जाएगा। लेकिन अगर मोटिव है तो जो प्रोसिक्यूशन है उसका जो केस है वो स्ट्रांग होगा, उसको मोटिव जो है उस केस को सपोर्ट करेगा। अब देखो कुछ ऐसे केसेस होते हैं जहाँ पे मेंसरिया रिक्वायर्ड नहीं होता, तो ये कौन कौन से केसेस है। पहला तो ये I did not know the law excuse, यानी कि अगर आपने बोला मुझे तो पता ही नहीं था, अब मुझे तो पता ही नहीं कि मर्डर करना कोई गुनाह है या फिर मान लो चोरी करना कोई क्राइम है, तो ये नहीं माना जाएगा। लॉ जो है आपको पता होना चाहिए। I did not know the law excuse जो है ये यहाँ पे नहीं चलेगा कि मुझे कानून ही नहीं पता था। जैसे मान लो आपने स्मगलिंग की और आपने बाद में बोला मुझे तो पता ही नहीं था कि स्मगलिंग करना जो है वो इलीगल है, तो ऐसा नहीं चलेगा। जो भी लॉ है वो आपको पता होना चाहिए और इसके रिलेटेड जो आपकी लीगल मैक्सिम है वो है इग्नोरेंसिया ज्यूरिस नॉन एग्जीक्यूट, यानी कि ignorance of law is no excuse. ठीक है, अगर आपको लॉ नहीं पता है तो ये आपकी गलती मानी जाएगी, इसका आपको कोई भी बेनिफिट नहीं दिया जाएगा कि आपका गिल्टी माइंड नहीं था। इसके अलावा अगर आप पब्लिक न्यूसेंस करते हो तो वहाँ पे मेंसरिया रिक्वायर्ड नहीं होगा उसको गिल्टी प्रूव करने के लिए। इसके अलावा cases which are not criminal in nature but are prohibited in the interest of public at large, यानी पब्लिक एट लार्ज पे कोई चीज़ प्रोहिबिट की गई है तो उसमें भी मेंसरिया की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। इसके अलावा स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी ऑफेंस है या फिर एब्सोल्यूट लाइबिलिटी ऑफेंस है, उसमें भी मेंसरिया की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। इसके ऊपर हम अलग से एक लेक्चर बनाएंगे, लेकिन यहाँ पे अभी बेसिक समझ लो। जो स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी ऑफेंसेज होते हैं इसके अंदर क्या है कि ऐसा कोई क्राइम है, अब इसमें बेसिक इतना समझ लो कि इसमें कोई आपको ये समझ लो कि कोई आपको एक्सक्यूज़ नहीं मिलता। जैसे मान लो कि कुछ ऑफेंसेज होते हैं जिसमें आपको एक्सक्यूज़ मिल जाता है, जैसे एक्ट ऑफ गॉड का एक्सक्यूज़ मिल जाता है या कहीं डिफेंस मिल जाता है। तो जो स्ट्रिक्ट लाइबिलिटी ऑफेंस होंगे इसमें तो कुछ एक्सक्यूज़ मिलता है, जैसे एक्ट ऑफ गॉड होगा तो उसका एक्सक्यूज़ मिल जाएगा, अगर थर्ड पार्टी ने किया तो उसका एक्सक्यूज़ मिल जाएगा। लेकिन जो एब्सोल्यूट लाइबिलिटी ऑफेंस होते हैं इसके अंदर इसका भी जो डिफेंस है वो नहीं मिलता।
इसके अलावा जो स्ट्रिक्ट लायबिलिटी ऑफेंसेस में उसमें जो बाकी डिफेंसेज होते हैं, जैसे मेंस रिया का हो गया, इसके अलावा और भी डिफेंसेज होंगे, वो सारे इसके अंदर नहीं माने जाते। अब यहाँ पे इतना समझ में आएगा नहीं, इसके लिए अलग से एक वीडियो बनाएंगे, अलग से एक लेक्चर बनेगा, उसके अंदर इसको डिटेल में समझेंगे। इसके अलावा IPC के अंदर भी कुछ क्राइम्स दिए हुए हैं जिसके अंदर मेंस रिया जो है रिक्वायर्ड नहीं होता, जैसे वेजिंग वॉर जो कि सेक्शन 121 में दिया हुआ है, इसमें मेंस रिया रिक्वायर्ड नहीं है। सेडिशन 124A में दिया हुआ है, किडनैपिंग 359 में दिया हुआ है, अबडक्शन 363 में दिया हुआ है, काउंटरफिटिंग कॉइन 332 में दिया हुआ है। इन सभी क्राइम्स के अंदर इनको प्रूव करने के लिए मेंस रिया की रिक्वायरमेंट नहीं होती। अगर सिर्फ एक्टस रियस होगा तो उतने में ही आपका जो क्राइम है उसको प्रूव कर दिया जाएगा। अब देखो, each and every offence under IPC has its ingredients mentioned not only in regard to what the accused must have done but also the state of mind. यानी कि अगर आप IPC देखोगे तो उसमें आपको कहीं लिखा हुआ नहीं मिलेगा कि इसमें मेंस रिया चाहिए, मेंस रिया चाहिए, मेंस रिया वर्ड आपको नहीं मिलेगा। लेकिन हर ऑफेंस के अंदर आपको जो मेंटल एलिमेंट है उसका जो की वर्ड है वो वहाँ पे देखने को मिलेगा। जैसे इस तरह के वर्ड आपको देखने को मिलेंगे, डिसऑनेस्टली, फ्रॉडुलेंटली, इंटेंशनली, नोइंगली। जैसे theft must be committed dishonestly, तो ये जो डिसऑनेस्टली ये क्या दिखा रहा है, ये मेंस रिया दिखा रहा है। Cheating must be committed fraudulently, तो ये फ्रॉडुलेंटली जो है वो मेंस रिया दिखा रहा है। Murder must be committed either intentionally और नोइंगली, तो ये नोइंगली और इंटेंशनली जो है वो एक तरह से मेंस रिया ही दिखा रहा है। तो IPC के अंदर हर ऑफेंस के अंदर जो आपका मेंस रिया है उसको इंक्लूड किया गया है। अलग से आपको ये जो कॉन्सेप्ट है वो इंक्लूड करने की जरूरत नहीं है, अप्लाई करने की जरूरत नहीं है। So the IPC itself sufficient and there is no room for applicability of general doctrine of mens rea. अलग से आपको general doctrine of mens rea लगाने की जरूरत नहीं है। IPC के अंदर क्राइम्स के अंदर मेंशन किया हुआ है और वो जो मेंशन है वो इस तरह के वर्ड से दिखाई देता है। तो ये आपका हो गया लेक्चर कंप्लीट। अब इसके अंदर नोट्स कैसे बनाते हो, देखो इसमें कुछ ज़्यादा खास नोट्स बनाने के लिए है नहीं। आप इसके अंदर याद क्या क्या रखोगे, तो पहले तो आपको याद रखना है कि मेंस रिया और एक्टस रियस में डिफरेंस क्या है। इसके अलावा कुछ जो लीगल मैक्सिम्स मैंने बताई वो मैक्सिम्स आपको याद रखनी है। इसके अलावा इंटेंशन, नॉलेज, रेकलेसनेस और नेग्लिजेंस के बीच में डिफरेंस आपको याद रखना है। और ये जो कुछ सेक्शन मैंने आपको बताया, ये चाहो तो ये सब सेक्शन है, इसको याद कर लो। हालांकि जो इंपॉर्टेंट सेक्शन होंगे, इंपॉर्टेंट जो क्राइम्स होंगे उसको ऊपर अलग अलग डिटेल में वीडियो आएगा तो उसमें आपको वैसे ही याद हो जाएगा। लेकिन अगर आप चाहो तो इनको याद रख सकते हो। बाकी ये पूरा कॉन्सेप्चुअल लेक्चर था, इसमें कुछ खास नोट्स बनाने की आपको जरूरत नहीं है। बस दो चार पॉइंट आपको याद रखना है, लीगल मैक्सिम याद रख लो, डिफरेंस याद रख लो, जो कॉन्सेप्ट है वो आपको याद रखना चाहिए। और कोई आपकी क्वेरी हो तो आप बता सकते हैं। For the time being that's the end the video. Thank you.